हेलो बच्चों, आज हम लोग Aroh 2 का Path9 Rubaiyan के प्रश्न उत्तर करेंगे। बच्चों, रुबाई में आपकी पाठ्य पुस्तक में प्रश्न उत्तर ज़्यादा नहीं है, इसके दो तीन ही प्रश्न हैं, तो उनको देखते हैं और कुछ अलग से इंपॉर्टेंट प्रश्न हम रुबाइयों पर पढ़ लेते हैं, या हो सकता है आपके परीक्षा में Rubaiyan देकर उस पर छोटे-छोटे प्रश्न आएंगे। तो पहला प्रश्न देखिए, शायर राखी के लच्छे को बिजली की चमक की तरह कहकर के क्या भाव रंजित करना चाहता है? फिराक गोरखपुरी राखी की भावना को बिजली की चमक की तरह व्यक्त करना चाहते हैं। फिराक गोरी कैसे कह रहे हैं कि जो राखी की भावना कैसी है, बिजली की तरह चमक रही है। इस समय जैसे बिजली चमकती है वैसे ही राखी बांधते समय बहन के मन में एक भावनाएं उमड़ रही होती हैं, क्योंकि रक्षाबंधन का त्योहार सावन के महीने में आता है और उस समय आकाश में बादलों के साथ साथ बिजली भी चमकती है और राखी के लच्छे भी उसी तरह बिजली की तरह चमक रहे हैं। जिस प्रकार बिजली की चमक सच्चाई को दर्शाती है, उसी प्रकार राखी के लच्छे भी रिश्ते की पवित्रता को व्यक्त करते हैं। घटा और बिजली का रिश्ता भाई और बहन के रिश्ते के समान है। बिजली चमकना और बादल होना, जब बादल घर को घिर के आते हैं तब बिजली चमकती है। तो जैसे घटाओं का और बिजली का संबंध है, वैसे ही भाई और बहन का संबंध है। और जिस प्रकार से बिजली चमकती है तो एक चमक आती है ना, एक खुशी आती है, वैसे ही खुशी उस राखी में जो चमक रहे धागे हैं उनसे चमक जो है वो बहन के चेहरे पर आ गई और उसको रस की पुतली कहा। तो ये संबंध है बिजली की चमक में और राखी के लच्छे में। मतलब राखी कैसे चमक रही, जैसे आसमान में बिजली चमकती है। यहाँ बच्चों आपका टिप्पणी करें में दो प्रश्न हैं कि गोंदी के चांद और गगन के चांद का रिश्ता क्या है, इस पर टिप्पणी करनी है। टिप्पणी करना मतलब कुछ बातें आपको लिखनी है, उस पर कुछ शॉर्ट नोट लिखना है। तो माँ अपनी गोद में सोए बच्चे को देखकर अभिभूत है, मतलब गगन का चांद और बच्चे माँ के हाथों में जो चांद है उस बच्चे को देख करके माँ बहुत खुश है, प्रेम से अभिभूत है, मतलब उसके मन में वात्सल्य उमड़ रहा है, माँ का प्यार उमड़ रहा है अपने बच्चे के लिए। वो बच्चा माँ की चा-, माँ को कैसा लग रहा है, चांद की तरह। हर बात माँ को अपना हर बच्चा चांद की तरह लगता है, तो वो चांद जैसा उसका बच्चा उसके हाथों में है, इसीलिए कवि ने उसको कहा है गोदी के चांद कह करके संबोधित किया। वो तो आसमान का चांद है और वो गोदी का चांद है। माँ के लिए उसका बच्चा उसकी गोदी का चांद है। माँ की गोदी में सोया बच्चा आसमान के चांद को देखकर हर्षित होता है और जो माँ की गोदी में जो बच्चा है वो ऊपर के चांद को देख करके खुश हो रहा है, अर्थात गोदी के चांद और गगन के चांद को देखकर हर्षित हो रहा है। मतलब गोदी का चांद गगन के चांद को देख करके खुश हो रहा है। तो यहाँ गोदी के चांद में और गगन के चांद में क्या रिश्ता है, वो एक दूसरे को देख रहे हैं और बच्चा उस चांद को देख करके खुश हो रहा है। दूसरा है सावन की घटाएं व रक्षाबंधन का पर्व, इसमें क्या संबंध है, इस पे टिप्पणी करनी है आपको। आप पूरा रक्षाबंधन के बारे में लिख सकते हैं कि रक्षाबंधन एक पवित्र बंधन है, ये सावन के महीने में आता है। ये त्योहार सावन की घटाएं छा जाती हैं, बिजली चमक रही होती है। जो संबंध बिजली तथा घटा का होता है वही संबंध भाई और बहन का होता है। बिजली है तो बादल होंगे, बादल है तो बिजली हो सकती है। वैसे ही जहाँ भाई होता है वहाँ बहन, जहाँ बहन वहाँ भाई होता है। दोनों का इतना प्रगाढ़ संबंध है जो जीवन भर चलता है।
जन्म से शुरू होता है और मृत्यु तक ये संबंध चलता है और उतने ही प्रगाढ़ता के साथ। तो ये संबंध है सावन की घटाओं और रक्षाबंधन के पर्व में। बच्चों, ये दो तीन प्रश्न बस आपके इसमें हैं। अब बच्चों, इसके अलावा छोटे छोटे प्रश्न हो सकते हैं कि कवि ने चांद का टुकड़ा किसे कहा? तो बच्चे को कहा। माँ के लिए कविता में किस शब्द का प्रयोग किया और क्यों? बच्चा क्यों हंस रहा है? क्योंकि जब माँ उसको हिला हिला रही है तो वो खुश हो जा रहा है माँ के हाथों में आकर के। तो ये छोटे छोटे से प्रश्न है बच्चों, इसके लिए आपको अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। बच्चे को माँ कैसे नहलाती है? तो माँ जो है वो निर्मल जल से बच्चे को नहलाती है। फिर माँ माँ बच्चे की कंघी कैसे करती है? तो उसको पकड़ करके घुटनों में दबा करके कंघी करती है, वरना बच्चा भाग जाएगा। और बच्चा कैसे माँ को देख रहा है? बड़े प्यार से उसको देख रहा है बच्चा। दिवाली पर लोग क्या करते हैं? दिवाली पर लोग अपना रंग सजाते संवारते हैं, लिपाई पुताई करते हैं, सजाते हैं। इस अवसर पर माँ बच्चों के लिए क्या लाती है? चीनी के खिलौने लाती है और लावा लेकर आती है। माँ के चेहरे पे कैसा भाव होता है? माँ के चेहरे पे सौंदर्य का और प्रेम का, वात्सल्य का भाव होता है, क्योंकि वो खुश हो रही होती है। बच्चा क्या देखकर ललचा जाता है? बच्चा आसमान के चांद को देखकर ललचा जाता है। माँ अपने बेटे को कैसे मनाती है? माँ दर्पण में चांद का प्रतिबिंब बच्चे को दिखा करके उसको मना लेती है। कवि ने रुबाई में कौन सी ऋतु का वर्णन किया है? सावन ऋतु का वर्णन किया है। रस की पुतली किसे कहा गया? रस की पुतली बहन को कहा गया। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि बहन के मन में भाई के लिए इस समय प्यार भर भरा हुआ है, तो रस जो है वो प्यार का रस उसके अंदर भरा है, तो वो इस समय रस की पुतली है। तो इस छोटे छोटे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ आपको Rubaiyan समझ में आ गई होंगी। इस पर आया कोई भी प्रश्न आप उसका उत्तर आसानी से लिख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक पढ़ाई करते रहिए। कहीं कोई परेशानी है, कोई कुछ पूछना है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। Good bye.